भाई हम हिंदुस्तानियों को बतियाना बड़ा पसंद है। बंगाली में अड्डा, उड़िया में खोट्टी, कन्नड़ा में हरटे और हिंदी में पुलियाबाजी। इस कला के लिए हमारी हर भाषा में एक शब्द है।
तो प्रणय और मैं तो अक्सर मिलकर पुलियाबाजी करते ही रहते हैं। हमने सोचा कि आपको भी इसमें शामिल कर लिया जाए। तो आइए प्रणय और सौरभ के साथ करते हैं पुलियाबाजी।
हेलो सौरभ, कैसे हैं आप?
बस बढ़िया ख्याति। और प्रणय तुम कैसे हो?
आज ना
बस मैं तो मज़े में हूँ।
मजे में हो। हाँ हाँ। नहीं नहीं, मैंने कहा यार Podcast में इंट्रोड्यूस तो करना बनता है, लेकिन आज तो खास Podcast है। ख्याति तुम बताओ क्यों खास है आज?
हाँ, क्योंकि आज प्रणय हमारे को होस्ट नहीं है, वो आज हमारे गेस्ट है, वन ऑफ द गेस्ट है।
हाँ।
हमारे साथ दो गेस्ट जुड़ रहे हैं, प्रणय और Raghu S Jaitely, जो एक बेहतरीन किताब अभी जो आई है Missing in Action के ऑथर्स हैं, तो आज हमसे खास बातचीत के लिए जुड़ रहे हैं।
और I mean हमारे श्रोताओं को एक्चुअली कोई नया टॉपिक नहीं है, क्योंकि हम काफी सारी चीजें इन चीजों में से डिस्कस करते आए हैं, क्योंकि I mean obviously Pranay को होस्ट है और हमारा एक इन अ वे रेजिडेंट एक्सपर्ट भी है। प्लस ये किताब इंस्पायर्ड है इनके लॉन्ग रनिंग न्यूज़लेटर से, एंटिसिपेटेड द अनइंटेंडेड। तो हम कई बार उसमें से टॉपिक डिस्कस कर चुके हैं और उन्हीं का कलेक्शन इन लोगों ने बहुत जबरदस्त निकाला है। हम लिंक वगैरह देंगे ऑब्वियसली बुक का, और बेस्ट सेलर है बुक अमेज़न पे पॉलिसी गवर्नेंस स्पेस में, तो मतलब एकदम छाए हुए प्रणय और रघु आप दोनों, तो बहुत बहुत आप लोगों का स्वागत है दोनों का हमारे Podcast पर।
<laughs> सौरभ, मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरा सोमवार और शुक्रवार एक साथ मिल रहे हैं आज, क्योंकि सोमवार को हम लोग रिकॉर्ड करते हैं और शुक्रवार को रघु और मैं न्यूज़लेटर लिखते हैं, तो मुझे ऐसे लग रहा है एक दोनों मिल चुके हैं आज इस एपिसोड में। तो वैसे मैं, जैसा कि आपने कहा, श्रोता काफ़ी सुन चुके हैं मेरे को, और हम लोग काफ़ी बार जो चीज़ लिखी है हम लोगों ने किताब में, काफ़ी चीज़ें हम लोगों ने एपिसोड में डिस्कस भी की है। तो पर जो नए सवाल है उसके लिए मैं रघु को ही बोलूँगा कि वो जवाब दे, जिससे कि हमें एक नया परिप्रेक्ष्य मिलेगा, नया पर्सपेक्टिव भी मिलेगा। तो रघु, स्वागत है आपका पुलियाबाज़ी में।
धन्यवाद सौरभ, ख्याति और प्रणय। मैं पुलियाबाज़ी का बहुत सालों से मैं पुलियाबाज़ी सुनता आ रहा हूँ, बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ आपके काम का। एक जिस तरीके से आपने इतने, जिसे कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स आइडियाज़, आपने काफ़ी सहज तरीके से लोगों को समझाया है। मैं उस काम का काफ़ी, जैसे कि मैंने कहा, मैं उस, उस काम को काफ़ी अप्रिशिएट करता हूँ। तो इसलिए आज आप लोगों के साथ जुड़ने का जो ये सौभाग्य प्राप्त हुआ है मुझे, इसके लिए मतलब बहुत बहुत धन्यवाद।
बाकी जो बातें करेंगे वो करेंगे।
नहीं नहीं, एक तो ये तो बहुत I mean thank you so much. कोई भी हमारे लॉन्ग टर्म लिसनर एक गेस्ट बन के आते हैं तो और भी जबरदस्त मजा आता है। तो लेकिन अभी गेस्ट हैं तो सिर्फ टॉपिक की जगह एक थोड़ा शुरू से भी शुरू करेंगे, राइट, कि आप लोगों को आई मीन दोनों का पर्सपेक्टिव अलग है, बट एक किताब लिखने का आइडिया कैसे आया? आप लोग Public Policy के फील्ड में कैसे दिलचस्पी हुई? ये कोई नॉर्मल फील्ड तो नहीं है कि सब लोग इन इन चीजों में इंटरेस्टेड रहते हैं हमेशा। तो ये ये सवाल दोनों के लिए, तो आई थिंक दोनों अगर एक एक करके थोड़ा सा बताएं। आई थिंक प्रणय, हमने भी, तुमने भी कभी ये पुलियाबाज़ी में डिस्कस नहीं किया है, तो एक बार आई थिंक एक ये बैकग्राउंड अच्छा रहेगा दर्शकों के लिए कि भाई Public Policy में कैसे इंटरेस्ट जमा।
ठीक है, मैं शुरू करता हूँ। तो सौरभ, आपको तो पता ही है Public Policy की शुरुआत तक्षशिला से हुई, जैसे हम सबकी हुई। पर लेकिन मैं उससे भी पहले जाना चाहता हूँ। उससे पहले जब मैं इंजीनियरिंग में था सौरभ, उसके तब उस टाइम तो Public Policy ये शब्द मैंने सुना भी नहीं था, है ना। लेकिन ये कीड़ा था कि यार ये गवर्नमेंट क्या है, गवर्नेंस क्या है, उसको समझना चाहिए। तो उसके लिए यूपीएससी एक ही माध्यम था जो दिखता था सामने। तो यूपीएससी के लिए कोशिश भी की, दो बार फेल भी हुआ। उसके बाद बस ऐसे ही चलती रही ज़िंदगी। लेकिन फिर एक तक्षशिला का कोर्स किसी ने बताया, मेरे मैं जिस कंपनी में काम कर रहा था उसमें एक इंटर्न था, उसने बताया कि यार एक कोर्स है तक्षशिला का, वो तुम देखो। तो फिर मैंने वो कोर्स लिया और उसके बाद Public Policy में वही रुचि थी ना कि हम लोग जैसे हैं वैसे क्यों हैं, सरकार जैसी है वैसी क्यों है, इतनी ख़त्म क्यों है कुछ चीज़ें और हम लोग क्यों उसे बदल नहीं पा रहे हैं। ये सवाल शायद सबके मन में होते हैं, लेकिन मुझे लगा इस इस कीड़े को कम करने के लिए कुछ और पढ़ना चाहिए इसके बारे में। तो तक्षशिला से मैं कोर्स किया, जुड़े, आप जैसे लोगों से मिले और तब से ही Public Policy में इंटरेस्ट था। और फिर तीन साल पहले हम लोगों ने एक न्यूज़ लेटर भी शुरू किया सौरभ, तो वो न्यूज़ लेटर में हम लोग हर हफ्ते लिखते रहे और मतलब 204 एडिशंस हो गए हैं उसके। तो हर हफ्ते कुछ ना कुछ लिखते वक्त हमें लगा कि 120 अंक के बाद हमें लगा कि यार इतना कंटेंट है कि एक किताब बन सकती है इसमें। और कई सारे, जैसे हम लोग अक्सर बात करते हैं कि भारत के संदर्भ वाले जो उदाहरण हैं वो किताब में काफ़ी थे, तो हम लोगों को लगा कि इसे एक किताब के रूप में पेश किया जा सकता है। तो बस वही थी कहानी। रघु, आप बताइए।
ये जो कीड़ा वाला संदर्भ जो है ये तो ये मतलब मेरे पे भी लागू होता है। मैं हर तीन या चार साल में मुझे किसी चीज़ का ऐसा चस्का चढ़ता है और ये ये अच्छी आदत है। एक एक तरीके से देखिए तो घर वालों को लगता है कि बुरी आदत है। तो कभी हिंदी फिल्मों का चस्का चढ़ा था और मैं मतलब ये मैं एक शौक के तरीके से कभी मतलब उसको वहीं तक नहीं छोड़ता हूँ, उसके आगे निकल जाता हूँ जब भी जो चस्का चढ़ता है।
हम्म। अच्छा।
तो कभी मैराथन रनिंग का चस्का चढ़ा था, कभी स्टैंड अप कॉमेडी करने का चस्का चढ़ा था। तो इन सब चीज़ों में थोड़ा-थोड़ा मतलब एक किसी तरीके का मुकाम हासिल किया था मैंने। तो ये जैसे प्रणय ने कहा कि ये हमारे आसपास जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है और you know उसको कौन चला रहा है, क्या सोच के चला रहा है, ये ये एक जिज्ञासा रहती थी हमेशा। तो थोड़ा बहुत मेरा इकोनॉमिक्स का बैकग्राउंड है, तो जब मैं वो उस तरीके से इन चीज़ों को देखता था तो मुझे लगता था ये तो ऑब्वियस है कि ये गलत है, पर मैं कभी ये नहीं समझ सकता था कि ये गलत है तो क्यों ऐसा सोचा जाता है, मतलब क्यों इस तरीके के फैसले लिए जाते हैं जो अगर आप एक लेवल टू थिंकिंग पे जाइए या आप दो या तीन कदम आगे सोचिए उस फैसले के बारे में, तो ये प्रत्यक्ष रूप से मतलब सबको दिखाई दे सकता है कि ये गलत है, फिर भी लोग करते हैं। तो ये एक ये एक सवाल मेरे मन में you know ये खटकता था। और करीब 2018 में जब एक मैराथन रनिंग का चस्का थोड़ा कम हुआ तो अचानक मुझे लगा कि करीब 10 घंटे हफ्ते में अवेलेबल है। मैं अभी भी मैं छः घंटे से सात घंटे हफ्ते में दौड़ता हूँ, पर उस उस ज़माने में मैं शायद पंद्रह घंटे दौड़ता था हफ्ते के। तो जब मुझे लगा कि सात आठ घंटे मिल रहे हैं तो इस पे कुछ काम किया जाए, तो कहीं से घूम फिर के पता चला कि तक्षशिला है जहाँ पे कुछ प्रोग्राम्स होते हैं, तो मैं मैंने वहाँ पे अपना दाखिला लिया। फिर वहाँ पे किसी ने कहा कि देखिए अगर आप यहाँ आ रहे हैं तो आपके राइटिंग मसल्स को डेवलप करने हैं। मसल और डेवलप सुनते ही मैं हमेशा तैयार हो जाता हूँ कि चलो कर देते हैं। <laughs> तो, तो, तो फिर मैंने कुछ एक एक ब्लॉग फ्री वाला बनाया और और मुझे हमेशा लिखने का शौक है, एक एक तरीके का लिखने का। मैं मैं हमेशा सोचता हूँ कि मैं जो भी लिखूँ लोग उसे पढ़ के थोड़ा मुस्कुराए, चाहे जो भी हो। तो मैंने वैसा लिखना शुरू किया तो वो प्रणय की नज़र में आया कि कौन है ये बालक जो इस तरह की चीज़ें लिख रहा है। तो, <laughs> तो फिर तो फिर प्रणय ने एक मेल एक मेल भेजा कि भाई आ, मैं लिखता हूँ, तुम्हें लिखना है क्या? अब पता नहीं प्रणय को क्या पता क्या चला कि मतलब तीन चार मेरे कुछ पोस्ट थे, उसे देख के उन्हें, उन्हें लगा कि शायद ये आदमी कुछ आ, हाथ बटा सकता है इस काम में। तो मैंने तो बिल्कुल फ़ौरन हाँ कह दिया। और मेरा मन था कि डेली लिखते हैं। जब मैंने पहले स्टार्ट किया था, <laughs> कहा था कि मैं मैं तो डेली 500 से हज़ार वर्ड लिख सकता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर प्रणय ने कहा नहीं ऐसा करते हैं, हफ्ते में एक बार लिखते हैं। फिर भी पहले करीब एक साल मैं हफ्ते में दो बार लिखता था, फिर हमने हफ्ते में एक बार करना शुरू किया। तो और वही हुआ फिर जब कुछ लोगों ने पढ़ा, कुछ अच्छे लोगों ने पढ़ा, तो उनको लगा कि शायद आप इस पे एक किताब बना सकते हैं। हमारे मन में भी कुछ ऐसी भावना थी, किसको नहीं बनना होता है बेस्ट सेलिंग ऑथर, बताइए आप। <laughs> तो चाहे india में बेस्ट सेलिंग ऑथर का मतलब कुछ भी हो सकता है, उसके मायने मतलब कुछ खास नहीं है, पर अभी है, अभी प्रणय लिख सकते हैं अपने साइड में कि वो बेस्ट सेलिंग ऑथर भी है, तो बढ़िया बात है।
ये बहुत मज़ेदार Introduction. तो इसमें मेरे को एक प्रणय जी, इससे पहले तुम बोलो, मतलब, और तुम इस चीज को भी एक्सप्लेन कर सकते हो।
हम्म।
तुम लोगों के न्यूज़लेटर का टाइटल भी बहुत इंटरेस्टिंग है, एंटिसिपेटिंग द अनइंटेंडेड, मतलब अपनी गलतियों का अनुमान करना, सी-, सीधी भाषा में बोले तो, है ना, कि अगर आप गलतियों को पहले ही अनुमान कर सकते हैं कि भाई क्या गलतियां होने वाली हैं, हाँ, और आई मीन अनचाही गलतियां, ऐसे नहीं कि सिर्फ जानबूझ के वाली गलतियां, तो अनचाही गलतियों का अनुमान करना, ये, ये बड़ा अलग तरीके का सोचना है कि भाई अनचाही गलतियां होंगी, पहले तो ये मान के चलना है कि कुछ भी करो तो उसमें अनचाही गलतियां होंगी और उसका हम अनुमान लगा सकते हैं। तो ये काफी कॉन्ट्ररी थिंकिंग आपके राइटिंग्स में पहले से ही है। तो ये, ये किस तरह से टाइटल के पीछे की क्या कहानी है, क्यों ऐसा इन चीजों के ऊपर लिखना शुरू किया, ये इस बारे में भी कुछ बताइए।
तो सौरभ, वैसे मैं पहले कह रहा था लोगों को चस्का लगता है तो लोग उसमें डुबकी लगाते हैं, पर रघु उसमें गोते लगाते हैं, तो ये फर्क है लगता है। <laughs> तो हाँ, इस सवाल के ऊपर मैं ये कहना चाहूंगा सौरभ, फर्क है ना, जैसे अपेक्षित और अनपेक्षित और अवांछित दोनों में फर्क है। तो, तो यही एक्चुअली इंसाइट मुझे तो प्रताप भानु मेहता की एक लेक्चर से मिला था जब वो तक्षशिला में पढ़ा रहे थे, तो उन्होंने ये बोला था कि not everything that is unintended is unanticipated. तो बस ये चीज़ जब मैंने पढ़ी तो ये एकदम दिमाग में एक वो बत्ती जल गई कि ये तो बहुत सही बात है ना। अक्सर सरकारें कहती हैं कि हमने कुछ अच्छी चीज़ की, नीयत अच्छी थी, कुछ गड़बड़ हो गया तो क्या हुआ, वो तो हम लोग भी नहीं चाहते थे, हम लोगों ने तो बहुत ही अच्छी मंशा से कुछ किया था। तो यही कारण हम लोग हर चीज़ के लिए देते हैं जब पॉलिसी गलत हो जाती है। तो, तो उसी को एक्सप्लोर करते टाइम फिर एक बहुत फेमस पेपर है 1926 शायद का, तब से ये कॉन्सेप्ट डिफरेंस चला आ रहा है कि एंटिसिपेटिंग और अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस में डिफरेंस है। तो शायद मैं भूल रहा हूँ किसका पेपर था, शायद रॉबर्ट मर्टन का था, अगर मैं गलत हूँगा तो हम लोग सही पेपर दे देंगे, लेकिन तब से ये आइडिया है। तो वो पेपर पे हम लोगों ने पहले एक आर्टिकल भी लिखा था, सौरभ विनय कुमार सिंह के साथ मैंने पेपर भी लिखा था कि क्या डिफरेंस होता है अनपेक्षित और अवांछित में। तो उसको लेकर फिर हम लोग सोच रहे थे कि नाम क्या हो, तो तब मैंने सोचा कि हम लोग इस तरीके से देखेंगे कि हर जो नीति है उसके शायद सरकार क्या कह रही है, क्या उसके उद्देश्य हैं और किस तरीके से वो सॉल्व करेगी एक प्रॉब्लम को, और क्या हम लोग पहले से देख सकते हैं इनमें क्या त्रुटियां हो सकती है। क्योंकि जैसे कि हम लोग हमेशा कहते हैं पुलियाबाज़ी में, अगर हम लोग को इकोनॉमिक रीजनिंग या फिर एक अ, समाज की अच्छी समझ होगी तो हम लोग कई चीज़ें पहले से प्रेडिक्ट कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोग प्रोहिबिशन करेंगे और फिर हम लोगों को पता पड़ेगा अरे लोग फिर भी पी रहे हैं अल्कोहल, हम सरकार ने तो नहीं बोल दिया, ऐसे कैसे हो सकता है? तो हम लोग को तो पहले से पता होगा ना ये, तो इस तरीके की चीजें हम लोग को लगा कि हम लोग लिखेंगे। पर सही कहे तो अब तो हम लोग कई चीजें लिखते हैं Public Policy से जुड़ी हुई, तो हर आर्टिकल में एंटिसिपेटिंग द अनइंटेंडेड उस तरीके के फ्रेम से नहीं लिखते, लेकिन उद्देश्य यही है कि ज्यादा से ज्यादा हम लोग प्रेडिक्ट कर पाए। वैसे मैं ये भी कहूंगा मेरी भी सोच बदली है इस दौरान, ऐसा नहीं है एक तो कि जो भी अवांछित है उसे हम लोग उसकी उसे पहले ही हम लोग अपेक्षा कर सकते हैं, तो कुछ चीज़ों की कर सकते हैं। और ये सब जैसा कि हम लोग जान रहे हैं, Public Policy, ह्यूमन सिस्टम्स एक कॉम्प्लेक्स अडेप्टिव सिस्टम्स होते हैं, उनमें कुछ भी हो सकता है, अचानक से नई चीज़ें इमर्ज हो सकती है, तो हर चीज़ तो हम लोग प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, लेकिन जिस तरीके की गलतियां हम अक्सर इंडियन Public Policy में देखते हैं उस तरीके की गलतियां तो कई बार प्रेडिक्ट कर सकता है। शायद कोविड नाइनटीन कोई नहीं प्रेडिक्ट कर सकता, लेकिन प्रोहिबिशन कर लाने से क्या होगा वो आप बेशक प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो <laughs> ये कहूंगा। रघु आप क्या कहते हैं?
मतलब जो भी आपने कहा बिल्कुल सही कहा, आप ही ने ये नाम दिया है तो ये बिल्कुल मतलब आप ही को पता है कि क्यों आपने ये नाम दिया है। वैसे एक जो श्रोता हैं उनके लिए एक लिंक आप डाल सकते हैं कि एक बहुत नामी फ्रेंच लिबरल इकोनॉमिस्ट थिंकर थे उन्नीसवीं सदी के, उनका नाम था फ्रेडरिक बास्तियात, और उन, उनका एक बहुत ही बहुत ही famous parable of a broken window है, जो कि एक टूटी खिड़की का एक पैराबल यानी एक एक छोटी सी कहानी, लघु कहानी है। और वो वो टूटी खिड़की की जो लघु कहानी है उससे वो ये दिखाते हैं कि जो एक खिड़की का जो कांच टूट जाता है उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं वो क्या हो सकते हैं। और ये जो आइडिया है एंटिसिपेटिंग द अनइंटेंडेड का, वो वहीं पे पहली बार एक इकोनॉमिक थिंकिंग के ज़रिए फ्रेडरिक बास्तियात ने पहले समझाया था। और वो जो टाइटल था उस आर्टिकल का या उस पेपर का, वो था that which is seen and unseen, तो और that which we can see and that we can not, that we can not see. वो वहीं से, वो दूसरा Podcast जो भी है वो भी वहीं से ही, वह नाम वहीं से आया है, बास्तियात के उस पैराबल ऑफ ब्रोकन विंडो से ही आया है।
हाँ, अमित भी थे इस Podcast में।
बिल्कुल, अमित, अमित वर्मा का जो Podcast है, बिल्कुल उनको बास्तियात प्राइज भी मिला था ना, क्योंकि हाँ उनको बास्तियात प्राइज भी मिला था उससे पहले, तो उसके बाद उन्होंने Podcast शुरू किया था। तो हाँ बिल्कुल,
जिन्होंने हिंदी में आपको हायक के बारे में काफ़ी बताया था।
हाँ जी, हाँ जी, हिंदी में हमने उनसे साथ हाँ एक एपिसोड किया था उनके साथ।
बढ़िया। तो ठीक है, अब थोड़ा किताब पे आ जाते हैं। तो एक तो मुझे बताना है कि आपकी किताब बहुत ही सरल तरीके से लिखी हुई है, जो एक कॉम्प्लीमेंट है। मतलब काफ़ी बार क्या हो जाता है कि इतनी गूढ़ तरीके से चीज़ें समझाई जाती है कि मतलब वो रीडर काफ़ी बार समझ नहीं पाता है। तो ये, ये Public Policy जैसे थोड़े सीरियस टॉपिक पे है, लेकिन ऐसी सीरियस किताब नहीं है। इसमें इतनी सारी फिल्मी रेफरेंसेस आपने डाले हुए हैं और बहुत ही सरल भाषा में समझाया है कि आप you know आसान है ये पढ़ना किताब। सो ये ये तो मैं आपको बताना चाहती थी, एज अ रीडर मुझे बहुत मज़ा आया ये पढ़ने में।
इसमें ख्याति मैं जोड़ूँगा, मतलब रघु बोल रहे थे ना कि प्रणय ने क्यों उनको चूज किया लिखने के लिए, ये फिल्मी कीड़ा है ना प्रणय को, तो उसको फिल्मी कीड़े वाला अपना साथी मिल गया इसके लिए।
हाँ, हाँ।
वैसे वैसे प्रणय तो निकले निकले थे बनने Public Policy के विक्रम सेठ, साथ में उन्होंने साथ में उन्होंने बाई मिस्टेक उनको चेतन भगत मिल गए।
हाँ।
तो, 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 तो हमने भी उनको थोड़ा थोड़ा चेतन भगत की तरफ हमने भी उनको थोड़ा खींचा, उन्होंने भी हमारे अंदर का विक्रम सेठ थोड़ा जगाया।
हम्म, हाँ।
तो बस ये किताब वही है जो आपने कहा सरल है, वो मैं वही कहना चाहूँगा जो चर्चिल ने एक टाइम पे एटली के बारे में कहा था कि he is a modest man who has a lot to be modest about.
हाँ।
तो हमारा भी ऐसा ही है कि सरल इसलिए है क्योंकि हम लोग सरल लोग हैं, हम हमसे पल्ले नहीं पड़ता है जो बड़ी बड़ी बातें हैं।
हाँ। सही बात है।
नहीं, हाँ, बट
वही, और उद्देश्य भी यही था कि मतलब हम लोगों ने पहले ही लिखा है Introduction में, हम लोग कोई पॉलिसी एक्सपर्ट्स तो है नहीं, तो उद्देश्य ये नहीं था कि किसी को जो पॉलिटिशियन है या जो सरकार में है उसे समझाएँ कि कैसे नीतियां चलानी चाहिए, लेकिन यही उद्देश्य था कि हम जैसे नागरिक जो हैं उन्हें बेहतर समझना चाहिए Public Policy को, क्योंकि अगर हम लोग कहते हैं ये लोकतंत्र है तो लोकतंत्र में तो हम लोगों ने जैसे कई बार जैसे ओवरटन विंडो वाली कॉन्सेप्ट के बारे में बात की है कि अगर हम लोग एक चीज चाहेंगे तो उसको रिस्पॉन्ड करते हैं पॉलिटिशियंस उसी चीज को, तो ये भी जरूरी है कि हम लोग सही चीज मांगे सरकार से।
हम्म,
तो अगर हम लोगों का उद्देश्य ये था उ-, उन लोगों तक पहुंचना जो सरकार के बाहर है, तो उसे सिंपल बनाना बहुत जरूरी था। और जैसे एक, अ, वरुण मित्रा जी है, काफी Public Policy के बारे में वो भी लिखते हैं, वो अक्सर कहते हैं कि Public Policy में से पब्लिक निकल चुका है, तो कई बार, अ, इतनी ऊँची चीजें बा-, बोली जाती है कि शायद पब्लिक को ही नहीं समझ में आए।
हम्म,
तो वही उद्देश्य था कि एटलीस्ट हम लोग, अ, पब्लिक तक पहुंचा पाए Public Policy को।
बिल्कुल, बिल्कुल, वो तो हुआ ही है। पर ये सिंपल है, इसका मतलब ये नहीं कि इसमें बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें नहीं है, बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें हैं। जैसे कि आपने बहुत सारे enlightenment era के जो आइडियाज़ हैं कि किस तरह से मॉडर्न स्टेट का कंसेप्शन बना, जो आज भी हम समझते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से भारत में वो इतने ज़्यादा लोगों तक ये विचार नहीं पहुँचे। काफ़ी लोग ऐसा भी मानते हैं कि जैसे कि ये एक वेस्टर्न आइडियाज़ हैं ये। तो आप एक तो आपने बहुत सारे enlightenment विचारों को अपने किताब में समझाया है, उसका रेफरेंसेस दिए हैं, तो आप इसको किस तरह से देखते हैं? क्या आप उसको एक वेस्टर्न आइडिया की तरह समझते हैं, क्या आप कुछ और एंगल से देखते हैं? और, और एक सवाल ये जो थोड़ा बहुत आपने समझाया भी है अपनी किताब में कि क्यों हमारा मतलब भारत का अपना enlightenment era क्यों नहीं आया?
तो शायद मैं ये पहले इस पे कुछ बोलता हूँ, फिर शायद प्रणय बोलें। तो पहली बात यह है कि हम लोगों ने ये कोशिश की है कि जो भी विचार हैं, जिस तरह के भी विचारधारा है, चाहे वो पाश्चात्य हो, वेस्टर्न यूरोपियन हो, इंडियन हो, हमने कोशिश की है कि हम उन विचारधाराओं को आज के संदर्भ में कैसे ला सकें और उसमें जो अच्छा है, जो जहाँ उसमें से हमें कुछ सीख मिल सकती है, उसको कैसे आज के संदर्भ में आज के समस्याओं के बारे में सोचा जा सकता है।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि किताब में सिर्फ एनलाइटनमेंट थिंकिंग पे ही ज़्यादा जोर है, क्योंकि हमने चाणक्य के बारे में बात की है, हमने हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के बारे में बात की है, हमने कबीर और कई जगह पे तुलसी और कालिदास के बारे में भी बात की है।
हम्म। बिल्कुल।
और ये मैं तो मानता हूँ, जैसे मैंने ये पहले भी कहा है कि हमारे एक बहुत फेमस भक्ति पोएट थे जिन्होंने काफ़ी सारा संकलन किया था भक्ति पोएम्स का, उनका नाम था नभदास, और उन्होंने वो बहुत ही फेमस लाइन लिखी थी कि जात ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़े रहने दो मयान। इसका मतलब है कि ये जो जो साधु है उनसे जो ज्ञान मिल रहा है वो आप ले लीजिए, ये मत पूछिए कि वो कहाँ से आया है।
हम्म।
<laughs> ना, क्योंकि जो उसके अंदर जो है वो तलवार वो हमारे काम की है, मयान को पड़े रहने दीजिए।
हम्म।
तो ये तो एक ये एक पृष्ठभूमि मैं देना चाहता हूँ इससे पहले कि ये जवाब दूँ। दूसरा है कि ये एनलाइटनमेंट india में क्यों नहीं हुआ। देखिए, एक दरार पड़ी थी वेस्टर्न सिविलाइजेशन में, एक छोटी दरार पड़ी थी करीब 900, ये जो नवी शताब्दी है, उसको कहा था ग्रेट स्किज्म, जहाँ पे वेस्टर्न और ईस्टर्न चर्च डिवाइड हो गए थे।
हम्म।
पर उससे बड़ी दरार पड़ी जब मार्टिन लूथर आए और उन्होंने सोलहवीं सदी में रिफॉर्मेशन किया और उन, उन्होंने प्रोटेस्टेंटिज्म चालू किया। ये ये बहुत ही काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि ये जब दरार पड़ी तो लोगों ने काफ़ी जो मूल तरीके के जो सवाल हैं, क्योंकि तब तक तो डार्क एजेस चल रहे थे, और डार्क एजेस का मतलब ये था कि जो किताब में लिखा गई है बात वही सब कुछ है, वही आपकी पॉलिटिकल लाइफ डिक्टेट करेगी, सोशल लाइफ डिक्टेट करेगी, इकोनॉमिक लाइफ डिक्टेट करेगी।
हम्म।
अब प्रोटेस्टेंटिज्म का का जो उद्देश्य था वो ये नहीं था कि वो किताब पे ना जाए, वो एक्चुअली वो उल्टा था। वो एक्चुअली ये चाहते थे कि हम लोग और ज़्यादा किताब पे किताब पे you know किताब का अमल करें। किंतु ये जो दरार पड़ी उससे बहुत लोगों ने, उनको बहुत सारा फ्रीडम मिल गया, उनको बहुत सारी ये जो एक एक तरह की स्वतंत्रता मिली खुद को सोचने की कि ये हम लोग जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। और ये इसका जो फल निकला वो करीब उसके 200 साल बाद निकला, जब लोगों ने जो किताब है, जो बुक है, वो मेरे सिर्फ सोशल लाइफ को डिक्टेट करेगा, मेरे इकोनॉमिक और पॉलिटिकल लाइफ को नहीं करेगा। ये सेपरेशन कई सारे थिंकर्स, कई सारे फिलोसोफर्स, कई सारे ज्ञानी लोगों ने इस पे काफ़ी चिंता की और काफ़ी कुछ लिखा, और उन्होंने इस बेहतरीन तरीके से इसको सेपरेट किया कि ऐसा कभी लगा नहीं कि आप एंटी रिलीजन हो रहे हैं, क्योंकि उन्होंने दोनों पक्षों को साथ में लेके, और कई जगह पे तो ये ऐसा भी था कि वो खुद प्रीस्ट होते थे जो लिखते थे कि हमें अपना इकोनॉमिक और पॉलिटिकल लाइफ सेपरेट करना चाहिए।
हम्म।
जैसे कि लोग ये समझते नहीं है कई बार कि आइजैक न्यूटन जो थे वो प्रोफेसर ऑफ स्पिरिचुअलिज्म भी थे कैम्ब्रिज में, और प्रोफेसर ऑफ मैथमेटिक्स भी थे। तो ये वो दोनों चीज़ें संभाल सकते थे। अब ये जो एक सिलसिला चला, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस था, अपडेटिंग ऑफ नॉलेज, रीज़न, इन सब चीज़ों को प्राइमरी बनाना। अब ये india में क्यों नहीं हुआ, भारत में क्यों नहीं हुआ, इसके बहुत सारे कारण हैं। एक तो ये है कि दरार पड़ने के लिए कोई ज़रूरी नहीं था, क्योंकि हमारे, हमारे जो रिलीजन था उसमें ऐसा कोई इतना डॉक्ट्रिनल नहीं था जहाँ पे एक ही किताब पे आप सब कुछ करें। तो हम लोग थोड़ा फ्री फॉर्म ओपन सिस्टम थे, जिससे ये स्पेसिफिक ये जो ये जो ज़रूरत है ये कभी पड़ी नहीं। दूसरा, वो जो भक्ति मूवमेंट था वो एक तरीके से पहली बार वो दरार पड़ी थी, क्योंकि भक्ति मूवमेंट का जो अर्थ था उसका, और मैं भक्ति मूवमेंट पे काफ़ी, मुझे बहुत ही दिल, ज़्यादा दिलचस्पी है भक्ति मूवमेंट पे पिछले छः सात महीने से। और इसका जो मूल कारण था भक्ति मूवमेंट का कि ये जो हमारे और भगवान के बीच में जो नाता है उसके बीच में कोई किसी को आने की क्या ज़रूरत है, हम लोग डायरेक्टली बात कर सकते हैं, जो एक तरीके से प्रोटेस्टेंटिज्म का भी का भी एक मूल कारण था कि बीच में हमें कोई इंटरमीडिएरी की ज़रूरत नहीं है। और भक्ति मूवमेंट ने वो किया, क्योंकि बहुत सारे जो उस तब तक शोषित वर्ग था समाज का, उन्होंने ही भक्ति मूवमेंट पिकअप किया, क्योंकि जो वुमेन थे, जो पिछड़ी जाति के थे, क्योंकि उनको ये फ्रीडम दिया गया। एक तरीके से एक सोशल रिफॉर्म मूवमेंट था कि हम लोग डायरेक्टली काम कर सकते हैं, हम लोग डायरेक्टली भगवान के बारे में बात कर सकते हैं, उनके बारे में गा सकते हैं, हमें वेदों के पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, हमें संस्कृत जानने की ज़रूरत नहीं है। पर वो बढ़ा नहीं क्योंकि उसके बहुत सारे कारण हैं, क्योंकि अगर वो बढ़ता तो शायद हम लोग भी एक तरीके से उसको, उस जो दायरा था धर्म का, उसको हम फिर बढ़ाते, फिर हम लोग पूछते कि ये जो हम जिस तरह के सवाल पूछ रहे हैं कि बीच में इंटरमीडिएट की ज़रूरत नहीं है, ये पॉलिटिकल लाइफ में क्यों नहीं पूछ सकते हैं, ये इकोनॉमिक लाइफ में क्यों नहीं पूछ सकते हैं। पर उसके बहुत सारे कारण हैं वो क्यों नहीं बढ़ सका, क्योंकि उस समय दूसरे पॉलिटिकल मूवमेंट्स चल रहे थे, हमारा ध्यान दूसरों चीज़ों, दूसरी चीज़ों में बट गया। तो ये एक लाइफ लॉन्ग सर्च है मेरा और मैंने ये कई बार कहा है कि जब मैं पहली बार यूरोप गया था, बहुत साल पहले, बीस साल पहले, पहली बार मुझे यही लगा कि ये सब यहाँ क्यों है और हमारे यहाँ क्यों नहीं है। क्योंकि जब आप अमेरिका जाते हो तो चलो आप ये मान लेते हो कि इनके पास हिस्ट्री नहीं है, डेवलपमेंट है, पर जब आप यूरोप जाते हो तो फिर तो आप इनके पास हिस्ट्री भी है, डेवलपमेंट भी है, तो ये कैसे हुआ? ये एक सिविलाइजेशनल सवाल है और इसकी इसकी तलाश में मैं लगा हुआ हूँ। पिछले बीस साल की ये ये कोशिश है कि ये समझाने के लिए कि हमारे साथ क्यों नहीं हुआ। कुछ कुछ जवाब है पर वो आधे अधूरे जवाब है, शायद एक और किताब लिखनी पड़ेगी।
हम्म, हम्म।
इंतज़ार रहेगा।
इसमें आपको लगता नहीं लेकिन कि हिंदुस्तान में जो वेदांत वाला पीरियड भी था वो भी सवाल पूछने का और इंक्वायरी का पीरियड था हिंदुस्तान में, और काफी पहले था, तो उसमें भी था कि जो वेदों में लिखा है सिर्फ मानने की जरूरत नहीं है, वेदांत में आप सवाल पूछते हैं, मतलब नचिकेता की पूरी कहानी ही सवालों के ऊपर है और जहाँ पर आप हर चीज को क्वेश्चन कर सकते हैं वगैरह। लेकिन आई मीन मेरा मेरा थोड़ा मानना इसमें यह है कि जो एक बड़ी स्पेशल प्रॉपर्टी है इंडियन सोसाइटी की वो है जाति। तो वो आप कहीं पे भी चली जाइए, जाति जाति नहीं है जिसको कहते हैं, तो वो कहीं नहीं जाती है, वो हर जगह रहती है। और ये एक शायद ऑल्दो हमारे यहाँ पर आपकी एक मेरे को बात बहुत अच्छी लगी कि शायद हमारे यहाँ पे एक किताब का उतना जोर भी नहीं था, थोड़ा ओपन सिस्टम है, मतलब आप और आप किताब को क्वेश्चन भी कर सकते हैं। तो इस, इसलिए मैंने कहा कि शायद वो वेदांत का भी एक कल्चर रहा है हिंदुस्तान में जहां आप किताब को क्वेश्चन कर सकते हैं। सवाल पूछने की शायद पाबंदी कम थी, लेकिन सवालों सवाल पूछने के बीच में जो डिविजन्स हैं सोसाइटी में, कौन कैसे सवाल पूछ सकता है, इसके ऊपर बहुत ज्यादा डिवीजन है शायद, है ना।
बिल्कुल।
तो ये मेरे को ऐसा लगता है, जबकि वेस्टर्न सोसाइटी में सवाल पूछने पे रिस्ट्रिक्शन था पर सब पे एक जैसा, और फिर जब शायद वो खुला तो वो सोसाइटी अनलॉक हो गई।
हाँ, ये भी मतलब ये जो वेदांत की आपने बात की, वेदांत में ये है। और जब शंकराचार्य जी ने आठवीं सदी में ये उन्होंने ये उन्होंने काफ़ी काम किया इस पे, और उनकी अगर आप जीवन कथा पढ़िए तो आपको पता चलेगा कि वो अलग-अलग जगह जाके तर्क और विवाद से ही लोगों को जीतते थे, क्योंकि उस समय बहुत सारे ऐसे रूढ़िवादी विचारों का बहुत ही बोलबाला था। और शंकर वो बहुत ही छोटे थे, वो तेरह साल की उम्र में वो निकल पड़े थे केरला से, और जहाँ जहाँ गए, हर जगह गए भारत में ना। अगर आप देखिए शंकराचार्य के जो मठ हैं तो वो तो चारों तरफ हैं भारत में, और वो फाइनली उनका अंत में देहांत श्रीनगर में हुआ। तो वो बीस साल उन्होंने बहुत चा, चारों तरफ india में जहाँ भी भारत में घूमे और उन्होंने तर्क और विवाद से लोगों को समझाया कि वेदांत का अर्थ क्या है। पर वो फिर से वही हुआ कि वो एक, जैसा आप कहते हैं, वो शायद समाज के एक वर्ग में ही सीमित रह गया था।
और वो एक मोबिलिटी जो नहीं थी, वो हमेशा, देखिए जब मोबिलिटी नहीं होती है तो फिर वो रेवोल्यूशन नहीं होता है, क्योंकि मोबिलिटी का आसार से ही रेवोल्यूशन होता है। अगर आपने मोबिलिटी को बिल्कुल ही रोक दिया तो रेवोल्यूशन का क्या फ़ायदा? तो वो वो तो बहुत ही बड़ा रेवोल्यूशन फिर चाहिए, जो कि हमारा संविधान है जिस पे हम आएंगे।
हम्म, हाँ,
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, उस सवाल पे अभी आएंगे। ठीक है।
ठीक है। नहीं तो प्रणय आप कुछ जोड़ना चाहेंगे? हाँ।
हाँ, नहीं, मैं सिर्फ एक ही पॉइंट जोड़ना चाहता था कि enlightenment भी थोड़ा एक, एक स्पेसिफिक पीरियड था और वो स्पेसिफिक एरिया में हुआ यूरोप में भी ना, तो इसके ऊपर कई किताबें हैं। जैसे हम लोगों ने भी प्रतीक राज के साथ एपिसोड किया था, सौरभ आपको याद होगा, जिसमें वो लोग वो बता रहे थे कि किस तरीके से वेस्टर्न यूरोप में कुछ कंडीशंस थी जिसकी वजह से बहुत, मतलब कुछ क-, कई सारी कंडीशंस का एक कॉन्फ्लुएंस हुआ जिसकी वजह से वहां पर जो बदलाव आए वो शायद ईस्टर्न यूरोप में भी नहीं आए। तो ऐसा नहीं था कि वो चीज़ें पूरे यूरोप में हुई। तो शायद ये भी एक चीज़ है। और जोएल मोकेर और कई सारे इकोनॉमिस्ट ने इसके ऊपर और स्टडी किया, तो ये ऐसी थियरीज हैं। लेकिन हाँ, मतलब मेरे पास इससे बेहतर जवाब नहीं है जो रघु ने बताया कि क्या फंडामेंटल डिफरेंसेस थे भारत और यूरोप में।
तो
वैसे मैं हमेशा ये बो, बोलता हूँ कि हजारी प्रसाद द्विवेदी जो हैं, डी डी कोसाम्बी, ये दो हैं हमारे स्कॉलर्स बीसवीं सदी के। और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इतने सारे निबंध लिखे हैं, इतना इतने अच्छे निबंध लिखे हैं, तो वो तो हर किसी को पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये जो ये जो जिस पे अभी हम बात कर रहे हैं, इस पे उन्होंने काफ़ी गहरी चिंतन की है। और उनका बहुत ही फेमस निबंध है जिस पे हमने भी एक पोस्ट लिखा है, और वो किताब में भी है कि जब दिल भरा हो और दिमाग हो खाली, <laughs> जो कि मैं हमेशा सोचता हूँ एक तरीके से हिंदू समाज का एक एक लाइन का एक इतना तीव्र विवरण किसी ने नहीं किया है।
हम्म।
नहीं ठीक है, तो ये आपके कुछ रिकमेंडेशंस उनके निबंध के हम पोस्ट में डालेंगे, रघु दीजिएगा बाद में।
तो इसी से एक फॉलोअप क्वेश्चन बनता है, जैसे कि एक फ़िलहाल एक एक प्रकार की डिबेट चल रही है ना, ये कहते हुए कि देखिए हमारा समाज कंजर्वेटिव था और हम पे जब हमारा संविधान बना तो एक प्रकार का एक liberal constitution, liberal in the sense कि समाज से ज़्यादा लिबरल, कि जिस समय जब समाज में एक प्रकार की इक्वालिटी नहीं थी, पर बाहर कुछ लोग ऐसे मतलब इस तरह से भी एक फ्रेम कर सकते हैं कि जो वेस्टर्न आइडियाज़ में बिलीव करने वाले थे उस प्रकार के लोगों ने आके शायद ये एक बड़ा ही लिबरल कॉन्स्टिट्यूशन बना दिया और अब ये एक कंजर्वेटिव सोसाइटी पे रखा, और अभी हम उस दोनों का द्वंद्व देख रहे हैं और हम देख रहे हैं कि एक तरह से अ, समाज उसको वापस कैप्चर करने की कोशिश कर रहा है। पर और एक दूसरा एक आइडिया भी हम काफ़ी बार बात करते हैं इस Podcast में भी कि अगर कोई सोशल चेंज आना चाहिए तो वो फाइनली समाज के थ्रू आना चाहिए, एक प्रकार का बाहर से स्टेट का इम्पोजिशन एक लिमिट तक ही चल सकता है, इससे ज़्यादा नहीं चल पाएगा। पर भारत के संविधान के संदर्भ में आपको ऐसा नहीं लगता कि शायद हमारे समाज, क्योंकि ये समाज इतने समय से बदला ही नहीं था जैसे हमने अभी डिस्कस किया, तो शायद इस समाज को एक कैटलिस्ट की ज़रूरत थी और शायद हमारा संविधान वो कैटलिस्ट बना है। और इस पे आप कैसे सोचते हैं?
कि कि संविधान हमारे समाज का प्रतिबिंब नहीं है, पर कि खुद ही एक क्रांति लाने की कोशिश कर रहा है।
मेरे हिसाब से आपको हमेशा ये सवाल पूछना चाहिए कि जब इसके बारे में लोगों ने सोचा था तो उनके उनके पास पर्याय क्या था? उनके पास उस समय और क्या कर सकते थे वो इसके अलावा? तो ये बेजियन थिंकिंग है कि अभी आज के डेट पे हमें और अपडेटेड नॉलेज है हमारे पास, हम देख रहे हैं कि क्या हुआ है समाज का, जो एक तरीके से एक अपराइजिंग है जो पहले शायद सबटेरेनियन था, जो शायद सतह के नीचे था, पर अभी वो बाहर आ गया है कि जिसको लगता है कि हमें एक तरीके से हमारी जो मूल विचार थे उसको दबाया गया और अभी हम उसको एक रिवाइवल करेंगे उसका। पर अगर आप आज से सत्तर पचहत्तर साल पहले चले जाएं तो मेरे हिसाब से तो यही एक यही एकमात्र रास्ता था हमारे पास, क्योंकि हम एक नई कल्पना पे इस राष्ट्र का निर्माण करना चाहते थे और वो नई कल्पना के लिए इस तरीका का संविधान अवश्य था। तो आप ये कह सकते हैं कि अगर हम इसको एक इंक्रीमेंटल तरीके से कर, करते तो शायद आज बेहतर होता, पर किसे पता, ये ये जो ऑल्टरनेटिव रियलिटी है इसका तो मतलब ये कोई बता नहीं सकता है ना, क्योंकि मैं हमेशा ये सोचता हूँ, मैंने एक और जो एरिया जिसके बारे में मुझे बहुत खासी दिलचस्पी है आजकल, वो है अफ्रीकन नेशनलिज्म, क्योंकि बहुत सारे अफ्रीकन कंट्रीज 1960 के दश, दशक में वो इंडिपेंडेंट हुए और फिर मैं ये देखना चाहता हूँ कि उनके जो लीडर्स थे, जो उनके फाउंडिंग फादर्स मदर्स थे, वो किस तरीके के लोग थे, उन्होंने क्या सोचा था पहले पाँच साल में जब वो अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे थे, उन पर कितना बड़ा प्रभाव था गांधी, नेहरू और हमारे संविधान का, और फिर उन्होंने क्या किया। और आप देखेंगे कि बहुत सारे उनके जो देश, बहुत सारे उनके जो संविधान थे वो टूल्स ऑफ रेवोल्यूशन नहीं थे, क्रांति वाले, उन्होंने क्रांति वाला रास्ता अपनाया नहीं, उन्होंने कई जगहों पे ये इंक्रीमेंटल रास्ता अपनाया कि हमारी सोसाइटी बहुत प्रिमिटिव है। आप आप आज उन उनका हाल देख लीजिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस ये डायरेक्टली कोरिलेटेड है, उनके और भी अलग अलग प्रॉब्लम्स थे, वो बहुत ही गहरी एथनिक उनके स्ट्राइफ्स जो थे वो थे, जैसे india में भी हैं। पर मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि ये ये सवाल जो है एक तरीके से मुझे लगता है कि इससे कुछ नया नहीं मिलने वाला है।
हाँ।
हाँ, हमारा एक हमारा एक संविधान है, एक क्रांति का टूल है, पर जो है सो है, जैसे सोचा था वैसे सोचा है, वो हमारे पास है और बहुत ही अच्छा संविधान है।
तो वैसे मैं भी थोड़ा डेविल्स एडवोकेट प्ले कर रही थी ये सवाल को पूछ के और आपके आइडिया सुनने के लिए, क्योंकि मुझे भी लगता है कि जैसे कि जब हम ये संविधान की डिबेट्स वगैरह पढ़ते हैं तो ये बनाने वाले जो लोग थे वो भी तो भारतीय ही थे ना, तो ऐसे वो हवा से तो बाहर से तो एकदम नहीं आए थे, तो कहीं ना कहीं उन तक ये सारे विचार पहुँच ही गए थे और वो समाज का हिस्सा था और वो हमारे समाज के बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव्स उनमें थे, तो ऐसा नहीं था।
बिल्कुल बिल्कुल विभिन्न, मतलब बहुत ही चुने हुए लोग थे और बहुत ही रिप्रेजेंटेटिव सेक्शन ऑफ जो भारत की भारत का समाज है उसको रिप्रेजेंट करते थे।
हाँ। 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 हाँ।
एक मतलब ट्राइबल्स थे, अलग-अलग धर्मों से थे, तो ये तो है, तो उनको मालूम था कि वो क्या कह रहे हैं, क्या लिख रहे हैं।
हाँ। हाँ। उसे ज़मीन से जुड़े हुए लोग बहुत सारे थे, ऐसे नहीं थे कि वो हवा में बैठे उनको पता ही नहीं कि देश की रियलिटी क्या है और उन्होंने ला के रख दिया, ऐसा भी नहीं था। तो हाँ।
हाँ नहीं, मैं भी एकदम सहमत हूँ रघु से। मैं इसे एकदम समकालीन तौर पे देखता हूँ ना, मैं Public Policy इशू की तरह देखता हूँ इसे, ना कि हिस्टोरिकल एंगल से। तो एक तो जो सामाजिक क्रांति लाने का जो ब्यौरा उठाया हमारे संविधान ने, वो तो काफ़ी काफ़ी एडमायरेबल चीज़ थी हमारे लिए, क्योंकि जैसा रघु भी बोल रहे थे कि वैसा अगर हम लोग संविधान नहीं लाते तो शायद भारत जो इतना बटा हुआ था कई पैमानों पर, वो शायद एक रह भी नहीं पाता। तो वो तो बहुत अच्छी चीज़ थी। और वही काउंटर फैक्चुअल क्या है, अगर हम लोग शायद नहीं ये सामाजिक क्रांति अटेम्प्ट नहीं करते तो भारत आज किस दशा में होता वो हमें पता नहीं है ना। तो शायद अभी लगता है हमें कि हम लोगों ने वो चीज़ की इसलिए सात सत्तर साल बाद उसका रिस्पॉन्स आ रहा है। मैं तो कहूँगा अच्छी बात है ना, सत्तर साल बाद आ रहा है रिस्पॉन्स, तो आपने सत्तर साल तो काफ़ी प्रोग्रेस कर लिया ना, तो अच्छी बात हुई, इसमें बुरी बात क्या है।
हाँ।
और हम लोगों का उद्देश्य ये था कि जो सामाजिक क्रांति सरकार ने चाहिए या संविधान ने चाहिए वो अभी तक खत्म नहीं हुई है, और उसकी वजह से सरकार को ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें करनी है। तो हमारा बस हमारे छोटा सा एक मुद्दा है और एक छोटी सी दरख्वास्त है कि उस प्रोजेक्ट में आप और चीज़ें मत ऐड कीजिए, अभी तो मत ऐड कीजिए, क्योंकि वही चीज़ें जो हम लोग चाहते थे उस टाइम पे, उस वहाँ तक हम लोग अभी तक पहुँचे नहीं है।
हम्म।
कई बार अक्सर ये लोगों को लगता है कि अब सरकार सामाजिक क्रांति लानी चाहिए तो हर जो चीज़ मुझे और तुम्हें पसंद है कुछ होनी चाहिए, वो सरकार के द्वारा ही होनी चाहिए। तो वो एक मुझे लगता है ज़्यादा हानिकारक चीज़ है, ना कि कंजर्वेटिव वर्सेस लिबरल, वो ट्रेड ऑफ कभी ना कभी उसके कई कारण हो सकते हैं। लेकिन ये चीज़ जो है हम लोग का डिफ़ॉल्ट मोड ये है कि मेरे को प्रॉब्लम है, सरकार को सोल्यूशन करना है, वो चीज़ को हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि वहाँ रुक जाओ, अभी सामाजिक क्रांति चल रही है, सरकार कई चीज़ें हैं जो सरकार को करनी है, हमारी लॉ एंड ऑर्डर देखो, हमारी जुडिशियरी देखो, वो चीज़ों में हम लोग कई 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 हमें मैराथन रन करनी है, तो हम लोग क्यों ना उस पर ध्यान दें और ना कि नए नए प्रोजेक्ट ऐड करें। तो बस उतनी ही बात है इस किताब में।
तो अगले सवाल पे आते हैं। तो ये एक, एक रनिंग थीम है और आपकी किताब भी बाय द वे हम पुलियाबाज़ी में भी अक्सर यूज करते हैं, समाज, सरकार, बाजार, इन तीन पहलुओं के ऊपर आप लोगों ने डिवाइड किए हैं अपने एसेस वगैरह। तो, तो जनरली एक थीम है कि भाई सरकार जो है वो pro-business नहीं pro-market होनी चाहिए। तो कोई एक अपनी किताब से ही शायद एक एग्जाम्पल लेके बताइए कि pro-business और pro-market को कैसे आप अंतर कीजिएगा।
मैं मतलब इसका एक थियोरेटिकल फाउंडेशन देता हूँ। प्रणय के पास तो इसके उदाहरणों का भंडार है इस इस एरिया में। pro-market या प्रो फ्री एंटरप्राइज कह लीजिए, इसका इसका जो इसके जो मूल प्रिंसिपल्स हैं वो पहला है कि प्लेइंग फील्ड लेवल होना चाहिए कि ताकि कंपटीशन फेयर हो, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकंड है रेगुलेशंस जो होने हैं, जो कोई भी विनियम ला रहे हैं हम, वो इसलिए लाने चाहिए जहाँ पे एक मार्केट फेलियर हो रहा है, और वो मार्केट फेलियर को उसको सॉल्व करने के लिए कोई भी आप नियम विनियम जो भी ला रहे हैं वो उसी लिए लाने चाहिए। और तीसरा है वो स्पॉन्टेनियस है ऑर्डर, वो आप आपको ऊपर से बैठ के कुछ प्लान नहीं करना चाहिए। वो इंडिविजुअल ट्रांजैक्शंस, इंडिविजुअल पार्टिसिपेंट्स जब हज़ारों लाखों ट्रांजैक्शंस करेंगे तो उससे जो वो जो स्पॉन्टेनियस तरीके से जो ट्रांजैक्शंस करेंगे उससे अपने आप एक इनविजिबल हैंड जो है एडम स्मिथ ने कहा था, उससे ही वो मार्केट चलेगा। तो ये है free pro free enterprise philosophy. Pro business का मतलब है कि आपको ये बिजनेस हाउस अच्छा लगता है या आपको ये बिजनेस बढ़ाना है, आपने ये तय कर लिया है पहले से कि india विश्व गुरु बनेगा सेमीकंडक्टर पे, ये ये एक डिटर्मिन्ड आइडिया है। इसमें भी कभी-कभी सक्सेस हो सकता है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि इससे सक्सेस नहीं हो पाएगा, पर ये इसमें खतरा ज़्यादा है कि और जो गलत चीज़ें हैं जो कैपिटलिज्म के या मार्केट के, वो आ जाएंगे आपके आपकी इकोनॉमी में। और ये हमारे साथ हुआ है, ये दूसरे देशों में भी हुआ है। इसके इस, इसको लोगों ने बहुत काफ़ी अरसे से इसको लोगों ने इसका अध्ययन किया है। तो हमें कोई ज़रूर ये हम बिल्कुल ज़रूरी नहीं है हमारे लिए कि हम लोग वो सारी चीज़ें फिर दोहराएं, ये जो रीइन्वेंशन ऑफ व्हील फिर करें। तो ये ये इसका फिलोसॉफिकल फाउंडेशन है। उदाहरण तो फिर प्रणय देंगे।
अब प्रणय, उदाहरण के साथ में एक, एक इसमें जो आलोचना है उसको भी जोड़ लो, तो आई थिंक रघु ने बहुत अच्छे से समझाया।
हम्म।
तो इसमें कुछ लोग कहते हैं कि ठीक है कुछ बड़े बिजनेस बन जाएंगे, जैसे एक बहुत अच्छा चीज बोली रघु ने कि भाई जब आप कोई फील्ड चूज कर लेते हैं, सरकार बोलती है अब हम इसको बड़ा करेंगे, तो फिर उसमें क्रोनी कैपिटलिज्म आ ही जाता है कई बार कि भाई यूएस में जैसे डिफेंस फील्ड एक बोल सकते हैं आप इस तरीके का है, और हिंदुस्तान में भी कुछ फील्ड इस तरीके के बन सकते हैं जहाँ पे एक बार सरकार की पॉलिसी आ रही है तो जो सरकार के निकट लोग हैं वो उस पॉलिसी का फायदा उठाएंगे उस फील्ड में बड़े होने के लिए। लेकिन फिर लोग कहते हैं कि भाई इसमें खराबी क्या है, दूसरे देशों में अगर इस तरीके की बड़ी कंपनियां बन जाती हैं तो फिर एक क्षेत्र में काफी बड़े-बड़े चाइनीज बड़ी कंपनी बन जाएंगी, यूएस की बड़ी कंपनी बन जाएंगी, और बिना इसी छत्र छाया के हिंदुस्तानी कोई बड़ी कंपनी होगी नहीं, फिर हम उस फील्ड में कम्पीट नहीं कर सकते, और अगर वो थोड़े से गलत तरह से भी बनती है तो इसमें क्या नुकसान है?
हाँ, नहीं, उसका जवाब मैं वो, वही कहूँगा, जैसे वो रघुराम राजन और लुइगी जिंगालस की एक बहुत अच्छी फेमस बुक थी, सेविंग कैपिटलिज्म फ्रॉम कैपिटलिस्ट्स। तो अ, मतलब <laughs> कैपिटलिज्म को कैपिटलिस्ट से बचाने की ज़रूरत है। तो उसी वही डिफरेंस है pro-market और pro-business में। और ये एक्चुअली दानी रॉड्रिक और अरविंद सुब्रमण्यम ने 2004 में एक पेपर लिखा था भारत के संदर्भ में, और उसमें उन्होंने कहा था। तो जैसा रघु ने बताया वही डिफरेंस है। मैं इसको एक उदाहरण की तरह हमेशा बोलता हूँ, जैसे अगर एक हंड्रेड मीटर की रेस है, सब लोग लाइन में रुके, और अगर आपने वो मतलब एक मैदान पे चल रही है रेस और अगर आपने नीचे मैट लगा दी और लोग सब, सब लोग तेजी से जा, जा रहे हैं, तो वो pro-market रिफॉर्म हुआ। और pro-business हुआ, आपने किसी को दस मीटर आगे रख दिया और बोला अब तू भाग, तो वो pro-business हुआ। तो ये बेसिक डिफरेंस है। और प्रो तो जैसे हम लोग अक्सर कहते हैं ना, जैसे 1991 रिफॉर्म इतनी बड़ी बात क्यों थी, वो इसीलिए कहते, कहते हैं क्योंकि जो चीज़ें उसने उस रिफॉर्म ने घटाई, जैसे लाइसेंस परमिट कोटा राज वगैरह हटाया, वो pro-market था क्योंकि सब लोगों को उसका फायदा हुआ, ना सिर्फ किसी एक कैपिटलिस्ट को। तो उस तरीके की चीज़ें करना हमें काफ़ी, करने की काफ़ी ज़रूरत है। और मैं वो एग्जाम्पल वही दे रहा चाह रहा था, सौरभ, हम लोगों ने डिस्कस भी किया इसको पहले, जो एक हमारी पहले पॉलिसी थी items reserve for the manufacture exclusively by the small sector, ऐसी एक पॉलिसी थी जो 1967 में शुरू हुई थी, जिसमें हम लोगों ने बोला था कि ऐसी कुछ चीज़ें होनी चाहिए जो सिर्फ स्मॉल सेक्टर को प्रोड्यूस करनी चाहिए। तो हमें ऐसे बिजनेसेस बनाने चाहिए जिसमें कैपिटल ना आए, जिससे, जिसमें लोग मशीन ना यूज़ करें, क्योंकि अगर हम लोग मशीन यूज़ करेंगे तो लोगों को जॉब ही नहीं मिलेगी। तो वो हम लोगों ने शुरू की पांच आइटम से, जो कि 1990 तक तकरीबन हज़ार आइटम हो गए थे, उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह भी शामिल थे। और जयराम रमेश जिनसे हमने बात की थी वो तो कह रहे थे कि ये एक पॉलिसी थी जिसकी वजह से भारत चीन से बराबरी नहीं कर पाया इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह के क्षेत्र में, है ना। क्यों हम लोग अगर ऐसा कहीं करेंगे कि हम लोगों को सिर्फ छोटी कंपनियां चाहिए और जो बड़ी ना हो, और हम लोग एक्टिवली डिस्करेज करेंगे उन्हें कि वो मशीनरी से हो, तो उसका क्या फ़ायदा होगा। और इसके ऊपर कई बार स्टडी भी हुई, तो फाइनली लास्ट आइटम इस पॉलिसी में 2015 में निकाला गया और उसके बाद लोगों ने स्टडी की कि क्या फ़र्क आया उस सेक्टर में जहाँ पे डी रिजर्वेशन हुआ। तो कई सारी एनालिसिस हुई जिसमें उन्होंने कहा कि आइटम डी रिजर्व होने के बाद उस क्षेत्र में जितनी कंपनियाँ थी वो 25 प्रतिशत बढ़ गई। एम्प्लॉयमेंट 50 प्रतिशत बढ़ गया और आउटपुट भी करीबन पैंतीस प्रतिशत बढ़ गया। तो ये सर सिर्फ़ उदाहरण है कि जो कंपनियाँ हैं और जो एम्प्लॉयमेंट है वो छोटी कंपनी से नहीं बढ़ती बल्कि यंग एंटरप्राइजेस से बनती है। तो जितनी ज़्यादा कंपनियाँ होंगी उतने ज़्यादा उनको ग्रोथ चाहिए होगी, उतने ज़्यादा लोगों का भी उद्धार होगा एम्प्लॉयमेंट की तरफ़ से, कंज्यूमर की तरफ़ से, तो सब। तो उस दृष्टिकोण से हम लोग देखें तो सौरभ उसी की इसी के दृष्टिकोण से देखें तो अगर हम लोग सिर्फ़ एक इंसान या एक या दस इंसानों की ओर देख रहे हैं और उनके ऊपर हम लोगों की भारत की जो ग्रोथ है वो अगर डिपेंडेंट होगी तो हम लोग कितना बड़ा रिस्क ले रहे हैं ना। एक तो वो लोगों के क्या करने वाले हैं, उन लोगों के अगर उन वो पकड़े गए या उन्होंने कुछ और गड़बड़ की, जो भी हो, उसकी वजह से पूरी भारत की जो इकोनॉमी है उसके ऊपर फर्क पड़ेगा। तो इस इस चीज़ के लिए भी pro-market पॉलिसीज में जिसमें कंपटीशन हो, एक किसी ने कुछ गड़बड़ की तो उसका रिप्लेसमेंट हाजिर हो, उस तरीके की नीतियाँ लाना बहुत ज़रूरी है। तो प्रो pro-business शायद छोटे तौर पर और छोटे काल के लिए अच्छी लगती है, लेकिन आगे जाकर कई लोगों को ऐसे लगता है कि फाइनली pro-market करना है। जैसे हम लोग जब ये रिकॉर्ड कर रहे हैं तब यूएस ने भी डिसाइड किया ना, एक जो बैंक है जो सिलिकॉन वैली बैंक जो अभी उन, उनका बहुत मुश्किल में आ गया, उनको वो वापस बेल आउट नहीं कर रहे हैं। वो लोग कंज्यूमर के इंटरेस्ट प्रोटेक्ट कर रहे हैं लेकिन बेल आउट नहीं कर रहे। तो ये डिफरेंस जानना बहुत ज़रूरी है pro-market और pro-business में।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, उन्होंने बैंक को डूबने दिया लेकिन खातों को नहीं डूबने दिया।
इंटरेस्टिंग।
हम्म।
और थोड़ा आगे आते हैं तो एक चैप्टर आपका काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे, तो मुझे लगा चलो हम, क्योंकि शायद हमने इस पे ज़्यादा बात नहीं की है, कि आपने समझाया है अपनी किताब में कि कैसे जो अभी ये केरल मॉडल और गुजरात मॉडल की बातें होती रहती है और दोनों मॉडल के बीच की एक डिबेट चलती रहती है कि कौन सा मॉडल अच्छा है कौन सा बुरा है। तो आपने ऐसा लिखा हुआ है कि ये दोनों राज्यों का जो मॉडल है उनका ऐसे बनने के पीछे एक प्रकार की उनकी खुद की एक पाथ डिपेंडेंसी है, उनकी एक हिस्ट्री है जिसकी वजह से वो वैसे बने हैं, ना कि फ़िलहाल की कोई पॉलिसी जिससे वो ऐसा हुआ है। तो थोड़ा और बताइए ना इसके बारे में।
ढोकला और आपम।
हाँ, ढोकला और अपम।
वो मतलब क्योंकि मैं दोनों चीज़ों का कायल हूँ, ढोकला और आपम दोनों का, तो <laughs> इसलिए ये ज़रूरी था कि ये इस पे थोड़ा और थोड़ा इस पे थोड़ा रिसर्च किया जाए। तो ये प्रणय का आइडिया था कि ये india में ये एक डाइकोटॉमी होती है, जब भी इलेक्शंस आते हैं तो एक केरला मॉडल और एक गुजरात मॉडल पे बात चालू हो जाती है, जो कि 2019 में काफ़ी हुई थी। तो उसी उसी के संदर्भ में हमने ये लिखा था। तो ये है, देखिए अगर आप किसी भी स्टेट, पूरे स्टेट को अगर आप एक मॉडल पे के तरीके से आप उसको देखना चाहते हैं तो ऐसा नहीं होता है कि किसी स्टेट में 10 या 15 साल में कुछ इतना बदल जाता है कि उसका पूरा जो एक मौलिक उसका जो एक उसका जो एक तथ्य है वो ही बदल गया हो। तो इसलिए हमने थोड़ा इस पे हमने पहले थोड़ा थोड़े हिस्ट्री पे गए। और पहली बात तो आज के, अगर आज भी आप देखिए तो ऐसा नहीं है कि केरला में एंटरप्राइज नहीं है या गुजरात में सोशलिज्म जैसे मतलब सोशलिस्ट या स्टेट लेड चीज़ें नहीं है, दोनों अभी आज भी मौजूद हैं। तो पहले तो ये यही धारणा ही गलत है। पर फिर अगर आप थोड़ा इतिहास में जाएं तो आपको पता चलेगा कि केरला में आज से करीब 200 साल पहले ऑलरेडी हेल्थ केयर बहुत आगे निकल चुका था, क्योंकि वो जो त्रावणकोर के महारानी थी उन्होंने तभी इम्यूनाइजेशन और वैक्सीनेशन का कार्यक्रम शुरू कर दिया था।
हम्म।
और उसके कारण है वो किस कहाँ पे उनका कहाँ पे वो पढ़ी थी, किस तरीके के बाहर के इन्फ्लुएंसेस केरला पे आते थे, वो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट क्या था। तो और, और वो एक तरीके की वो सोसाइटी जहाँ पे एक पर्टिकुलर कम्युनिटी मैट्रियार्कल थी, तो इसलिए वो वुमेन्स कॉलेज भी वहाँ पहले चालू हो गए थे। और अगर फिर वुमेन ने पढ़ना, स्त्रियों ने पढ़ना चालू कर दिया तो फिर वो काम पे भी लगने जा, जाती थी, तो वो खुद बहुत सारे टीचर्स बनी या नर्सेज बनी।
हम्म।
तो ये एक, एक बहुत 200 साल वाली एक परंपरा है, एक, एक इतिहास है। और उस पे फिर बीच-बीच में 1930 की बात कर लीजिए, 1940 की बात कर लीजिए, 56 में जब कम्युनिस्ट गवर्नमेंट आया, तो अलग-अलग चीज़ें उसको उसमें फिर वो ऐड करती रही और जिसका पूरा जो फल है वो आज हम देख रहे हैं। तो हाँ, ऐसे ऐसा है कि उसमें कुछ चीज़ें मिली हुई हैं जहाँ पे आप कह सकते हैं कि कुछ कम्युनिज्म का एलिमेंट है, वहाँ पे हर 5 साल में सरकार बदलती है तो उसका भी एक उसका भी हाथ है। और वैसे ही हम फिर हम गुजरात के हिस्ट्री पे गए तो वो सूरत था, कांडला था, ये सब हमारे मतलब बरसों से ट्रेडिंग पोस्ट रहे हैं। तो वहाँ पे एक मर्केंटाइल कल्चर था जो कि बहुत स्ट्रांग है, बहुत सालों से स्ट्रांग है। आ, आ, एक किताब है 50 ग्रेट बैटल्स ऑफ हिस्ट्री, आप अगर वो पढ़िएगा उसमें एक ही बैटल है india के यहाँ, वो है battle of Diu.
Hmm.
Battle of Plassey या बैटल ऑफ बक्सर या पानीपत की कोई लड़ाई नहीं है, बैटल ऑफ दीव है।
हम्म। हम्म।
जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितना इंपॉर्टेंट था दीव को कंट्रोल करना ट्रेड के हिसाब से, कि वेनिस से नेवी बुलाई गई, इजिप्ट से नेवी बुलाई गई, पोर्चुगीज, वेनिस और इजिप्शियंस ने लड़ाई की अंग्रेजों के साथ बैटल ऑफ दीव के लिए।
हम्म।
तो ये, ये अगर आप एक पूरा एक पूरी समीक्षा करें इतिहास का, सोसाइटी का, बीच-बीच में क्या हुआ, फिर आपको पता चलेगा कि ये पाथ डिपेंडेंट है।
और इसलिए ये ये डिबेट ही बिल्कुल गलत है और ये डिबेट को ऐसे फ्रेम करने से हम बहुत सारा इसका नुआंस मिस कर रहे हैं, और जिससे मतलब कोई मतलब हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, इससे कोई कोई नया कुछ नया विचार नहीं ला पाएंगे। ये सिर्फ एक एक स्टीरियोटाइप रह के उससे ही उसी पे ही रह जाएगा। तो ये हमारा ओरिजिनल थॉट था जिसपे हमने कुछ काम किया, उसके बाद ही ये लिखा था।
हम्म, हम्म।
हम्म।
तो मतलब ढोकले का भी आनंद उठाइए और आपम का भी, दोनों को एक दूसरे से क्या तुलना करनी है?
हम्म।
हाँ, एक, एक दोनों ब्रेकफास्ट आइटम है।
हम्म।
हाँ, दोनों अच्छे और बहुत, दोनों स्वादिष्ट हैं और दोनों की अपनी, हाँ, और दोनों की अपनी खासियत है।
पर हफ्ते में हफ्ते में सात दिन भी है। हाँ।
हम्म।
बिल्कुल।
और इसमें कुछ एक इंटरेस्टिंग चीज़ें जो है वो मैं जोड़ना चाहता हूँ। एक तो जैसे लोग अक्सर कहते हैं केरला से जो नर्सेज हर जगह होती हैं, मिले भारत के किसी भी कोने में या फिर मिडिल ईस्ट में, और लोगों को लगता है शायद ये एक सरकार की वजह से है कि केरला में इतना कुछ किया है उन्होंने, तो ये भी डिफरेंस है। एक सरकार ने शायद एजुकेशन वहाँ पे बहुत अच्छा है, लिटरेसी, तो वो तो सरकार की सक्सेस है, लेकिन ज़्यादातर नर्सिंग कॉलेजेस जो केरला में है वो प्राइवेट सेक्टर में है, और शायद कई लोगों को ये पता नहीं है कि प्राइवेट सेक्टर में इतने नर्सिंग कॉलेज है, उस वजह से वहाँ पर सप्लाई ज़्यादा है। इनफैक्ट उन्होंने लॉज भी चेंज किए थे जिससे कि नर्सिंग सेटअप्स ईजी हो गए थे। तो ये कई लोगों को धारणा रहती है कि यार वो कम्युनिस्ट स्टेट है। भाई अगर वो भारतीय गणराज्य का हिस्सा है तो वो कम्युनिस्ट कैसे हो सकता है? वो, वो तो भारतीय गणराज्य के ही हिस्से हुए ना। तो आ, हाँ, विचारधाराएं तो कई सारी हो सकती है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो कम्युनिस्ट स्टेट है। तो ये एक फ़र्क है। और दूसरा जैसा एक और एग्जांपल है, गुजरात में शायद भारत के second largest number of PSUs हैं, स्टेट पीएसयूज, जिसमें हम लोगों ने बात की थी, तकरीबन 1100 हैं भारत में, उनमें से सेकेंड लार्जेस्ट है शायद गुजरात में। तो ये डिफरेंस जो हम लोग नीटली बताते हैं कि गुजरात इसमें सब प्राइवेट सेक्टर का होता है और केरला तो कम्युनिस्ट है, ये थोड़ा सोचना चाहिए उसके ऊपर।
हम्म, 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 ये बहुत बहुत बढ़िया एग्जाम्पल बताया। हम डिस्कस तो खूब देर तक करते रह जा सकते हैं एक के बाद एक, तो एक आखिरी सवाल पे खत्म करूंगा क्योंकि एक ये एक पब्लिक की बात करी प्रणय, और आपने एक गूढ़ सवाल को डिस्कस भी किया है बुक में कि आजकल इतना ये ध्रुवीकरण है कि जिसमें संवाद नहीं हो पाता, और हमारा पुलियाबाज़ी का एक बहुत, I mean हमारा एटलीस्ट एक बहुत बड़ा गोल रहता है कि संवाद हमेशा होते रहना चाहिए, हर चीज पे हम चर्चा कर सकते हैं, ये नहीं है कि अरे हम तुमसे बात नहीं करेंगे या हम तुमसे बात ही नहीं कर सकते। तो एक आपने एक, एक फाइनल वोकैबुलरी के बारे में लिखा है कि भाई आपस में दो अलग-अलग लोग कैसे एक, एक साझा, अ, शब्दावली ढूंढें, एक दूसरे से बात करने की। तो ये जो सांझी शब्दावली है, ये इसके बारे में कुछ बताइए कि ये किस तरह से हम आपस में बात कर सकते हैं, संवाद कर सकते हैं ताकि जो बातें हैं वो चलती रहें। तो रघु, आप, आपके लिए।
देखिए, एक तो है कि मैं पहले एक फिलोसोफर है वो पहले रिकमेंड कर देता हूँ ताकि लोग अगर पढ़ सकें तो बढ़िया है। एक बहुत ही फेमस फिलोसोफर थे Richard Rorty, R O R T Y, और उनकी एक किताब है कंटिजेंसी आयरनी एंड सॉलिडारिटी। बहुत ही डीप और गहरी किताब है जहाँ पे रॉर्टी ने ये टर्म यूज़ किया था, फाइनल वोकैबुलरी।
हम्म।
और इसका उन, उनके वो जो वो कहते हैं कि एक आदमी, एक मनुष्य का जो फाइनल वोकैबुलरी होता है वो होता है कि वो, वो कौन से शब्द हैं, वो कौन से, वो किस तरीके के अल्फाज हैं जिससे वो अपने धारणाओं को, अपने एक्शंस को जस्टिफाई कर सके। और ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये, ये जो दूसरों की फाइनल वोकैबुलरी समझना, क्योंकि एक बार अगर आप वो दूसरों की फाइनल वोकैबुलरी समझ सकें तो आपको पता चल सकता है कि उस पे अगर आप कोई डाउट क्रिएट करना चाहें, क्योंकि उसको अगर आपको बदलने के आप, आप, आप चाहते हैं कि वो बदले थोड़ा, तो उस पर आप डाउट तभी क्रिएट कर सकते हैं जब आपको पता चले कि वो करेंटली कौन सी उनकी फाइनल वोकैबुलरी है जो वो यूज़ कर रहे हैं।
हम्म।
और फिर वो जो आप, आप अपने जो आर्ग्यूमेंट्स डाल रहे हैं उसको ऐसे फ्रेज करें कि ताकि वो उनके जो प्रेजेंट वोकैबुलरी है उससे वो समझ सके, ताकि वो उस पर फिर सोच सके और उसको डिसॉल्व कर सके। क्योंकि अगर आप अपनी फाइनल वोकैबुलरी उन पर ला देंगे तो फिर तो बात ही नहीं हो सकती। तो वो ये दूसरी चीज़ है। और ये जो, जो तीसरी चीज़ है कि एक बार वो आप समझ सकें कि आप उनकी जो फाइनल वोकैबुलरी है और आपकी जो फाइनल वोकैबुलरी वो इतनी दूर नहीं है, तब जाके कुछ बात आगे बढ़ेगी। इसलिए कई बार हमने अपने किताब में और हमने अपने न्यूज़लेटर में ये बार-बार लिखते हैं कि हमारा उद्देश्य क्या है कि भारत का कल्याण हो, कि हमारे देशवासियों वासियों का कल्याण हो। इसके, इसके अगेंस्ट तो कोई कुछ बोल ही नहीं सकता, क्योंकि ये, ये हम सब चाहते हैं कि जब हम कहीं बाहर जाते हैं, जब वापस आते हैं, तो हम ये मे, मेरे दिमाग में तो यही होता है कि हमारे लोगों को ये सब क्यों नहीं मिल रहा, ये एक कोर सवाल है। तो अगर आप उससे हर जो भी आप डिस्कस करना चाहते हैं किसी से भी, आप हमेशा ये बात पे वापस आ जाइए कि इससे क्या हम भारत का कल्याण होगा, कि इससे क्या हमारे देश देशवासियों का कल्याण होगा। और वो कभी-कभी तो इसी पे ही डिबेट हो जाती है कि देश देशवासी कौन है। <laughs> खैर वो अलग है, वो किसी और दिन बात करेंगे।
हम्म। हम्म।
पर आज के आज की तारीख पे आप ये लेके चलिए कि जो भी हैं, जिनके पास भी आधार है <laughs> वो, वो भारतीय हैं, तो उनका कल्याण कैसे होगा।
हम्म।
तो यहाँ से अगर हम, हम सब फाइनल वोकैबुलरी को वहाँ ला सकें सब सभी लोगों की, और जो हमारा पब्लिक डिस्कोर्स है वहाँ, वहाँ पे अगर हम वो फाइनल वोकैबुलरी इस तथ्य पे रखें, तब जाके हम कुछ कर सकते हैं। नहीं तो हम we'll be talking past each other जो कहते हैं ना।
हम्म।
पर वो किताब ज़रूर पढ़िए, मैं श्रोताओं को ये आग्रह करूँगा, क्योंकि वो बहुत ही डीप है वो किताब।
हम्म। मैं थोड़ा इसे एक सकारात्मक स्पिन दे देता हूँ इसको। <laughs> मैं ये सोच रहा था कि हम लोग जैसे अक्सर ये संदर्भ जो था, ख्याति आपने बोला था सोशल मीडिया के टाइम में हमको काफ़ी पोलराइजेशन, ध्रुवीकरण दिख रहा है, तो इस वजह से और मुश्किल हो गया है क्या?
हम्म।
तो मुझे लगता है एक्चुअली हम लोग थोड़ा ये अस्थाई फेज है ये, क्योंकि जैसे कि कई सोशियोलॉजिस्ट ने कहा है एक्चुअली हम लोग पहले इको चेम्बर्स में थे जब हम लोग के पास सोशल मीडिया इतना नहीं था, लेकिन अब सोशल मीडिया में आने से तो हम लोग और टकराव हो रहा है।
हम्म।
इसका मतलब है कि हम लोग दूसरे व्यू पॉइंट को देख रहे हैं या फिर उनसे एटलीस्ट इंटरेक्ट कर रहे हैं। तो जब दोनों चीज़ों का एक क्लैश होगा तो अक्सर लगेगा कि हम लोग एक्सट्रीम्स में जाएंगे और जा भी रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है ये अस्थायी फेज है, क्योंकि हम लोग ये एक्चुअली हम लोग अब इंटरेक्ट कर रहे हैं एक दूसरी विपरीत आइडियोलॉजी से बहुत ज़्यादा दिन ब दिन, तो इसलिए हम लोग भी समझ रहे हैं शायद पूरा all of human kind is going through this, और हम लोग शायद समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो शायद मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग समझ पाएंगे। और आप देखते हैं ना अभी ऑलरेडी जो डिजिटल अवेयरनेस है कि किस तरीके से व्हाट्सएप पे रिएक्ट करना है वो बदल चुका है पिछले पाँच साल में, जैसे पहले था वैसे नहीं है। तो मुझे लगता है कि वो पॉजिटिव चीज़ होगी कहीं कभी ना कभी, कैसे होगी क्या होगी मुझे पता नहीं, लेकिन तब तक कोशिश जारी रहनी चाहिए, बस यही है।
हम्म, एकदम प्रणय ने हम होंगे कामयाब मोड में खत्म किया है Podcast. तो
वो सुबह कभी तो आएगी। देखिए, आशावादी
वो सुबह
हाँ।
होना, आशावादी होना बहुत ही अच्छी चीज़ है।
हाँ।
आशावादी, आशावादी लोगों से ही दुनिया बदलती है।
हम्म।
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 तो ये कभी-कभी हमारे किताब या हमारा न्यूज़लेटर पढ़ के ऐसा लगता है कि हम लोग नाराज़ हैं, जो प्रणाली चल रही है। नाराज़ नहीं है। जैसे गुलजार जी ने लिखा था कि तुझसे नाराज़ नहीं हूँ मैं, हैरान हूँ मैं तुझसे। <laughs> तो, तेरे तो, तो, तो हैरानगी है कि हम लोग ऐसे क्यों हैं, नाराज़गी नहीं है बिल्कुल।
हम्म। हम्म। ठीक, तो ये, ये एकदम आपकी बुक के फिल्मी स्टाइल में आज का Podcast खत्म करते हैं। बहुत मजा आया, बुक के परे भी बहुत कुछ सीखने को मिला बातचीत में, आ, उम्मीद है हमारे श्रोताओं को भी मिला होगा। जरूर किताब पढ़िए, किताब नहीं भी पढ़ रहे हैं तो आपको आज के डिस्कशन से क्या सवाल आए दिमाग में हमको जरूर बताइए, लिखिए। धन्यवाद।
Thank you.
नहीं तो मैं एक आखिरी पिच कर देता हूँ किताब पे कि किताब ज़रूर पढ़िए, जाइए, खरीदिए, गिफ्ट कीजिए। एक, एक मेरे हिसाब से एक इंटरेस्टिंग और काफ़ी सरल तरीके से हमने बहुत सारी चीज़ें कही हैं, तो ये एक हमारा <laughs> हमारे हार्ड वर्क का एक एक नतीजा है। तो तो प्लीज़ जाके किताब पढ़िए और किताब लोगों को गिफ्ट।
बिल्कुल, मैं मेरी आजकल फेवरेट गिफ्ट आइटम है ये वैसे।
मेरी भी मेरी भी।
हाँ।
मैंने ऑलरेडी एक एक्स्ट्रा कॉपी मंगवाई।
आप लोगों के लिए तो <laughs> आप लोगों के लिए तो ऑप्शन थोड़ी ना है।
हाँ।
अरे नहीं, नहीं, ऐसा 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 कुछ नहीं, ऑप्शन हमेशा होता है ये किताब लेकिन बहुत अच्छी है।
कंपलसरी।
तो और और मैं बताऊँ तो काफी ऐसे लोग जो कि जनरली Public Policy को काफी रूखे तरह से देखते हैं, उनको भी बहुत पसंद आ रही। तो ये के लिए साधुवाद आप सब, आप दोनों का। तो इसी बात पे दोनों साधुओं को साधुवाद करते हैं और <laughs> आज का एपिसोड खत्म करते हैं।
थैंक यू
धन्यवाद।
धन्यवाद।
आपके समय के लिए शुक्रिया।
उम्मीद है आपको भी मजा आया। यह Podcast संभव हो पाया है तक्षशिला इंस्टीट्यूशन के सपोर्ट के कारण। तक्षशिला Public Policy में शिक्षा और अनुसंधान के लिए स्थापित एक स्वतंत्र संस्था है। आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, आपकी उम्र कुछ भी हो, अगर आप Public Policy, विदेश नीति या टेक्नोलॉजी गवर्नेंस में रुचि रखते हैं तो तक्षशिला की वेबसाइट Takshashila dot org dot in पर उनके कोर्सेज को ज़रूर चेक कीजिए। और अगर आप पुलियाबाज़ी में शामिल होना चाहते हैं तो हमसे कनेक्ट कीजिए Puliyabaazi at Gmail dot com पर या फिर एट पुलियाबाजी ट्विटर पर। शुक्रिया।